हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Avast free antivirus कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 10 के अंदर वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है Avast free antivirus, इस तरह से टाइप कर लीजिएगा। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट या सेकंड ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं अवास्ट का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको फेसबुक यानी तो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, या तो आप वहां से इस लिंक को कॉपी कर लीजिएगा, अपने ब्राउजर के यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको होम पेज पे ही दिख जाएगा फ्री डाउनलोड। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा, यानी तो आपके केस में ऑटोमेटिक डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा, यानी तो इस तरह से विंडो ओपन होता है। तो आपको क्या करना है, आप जहां पे भी EXE को सेव करना चाहते हो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं EXE download हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर आप क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा कोई भी एप्लीकेशन आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर मोड पे ही क्लिक करके इंस्टॉल करना चाहिए। इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अनटिक कर दीजिएगा यदि आपको नहीं चाहिए तो, या नहीं तो आपको चाहिए तो इसको आप टिक मार्क रहने दीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे कस्टमाइज पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस तरह से विंडो आ जाएगा। अब यदि यहाँ पे ये सारा इंस्टॉल करना चाहते हैं तो सारा रख सकते हैं, या नहीं तो किसी को अनटिक करना चाहते हैं तो आप अनटिक कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा जो डिफॉल्ट है एज it ही रहने दीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते ही इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा।
इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा। अब यदि आप इसको अपग्रेड करना चाहते हैं तो यहाँ से अपग्रेड कर सकते हैं, या नहीं तो फ्री वर्जन आप यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पे कंटिन्यू विथ फ्री के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे रन फर्स्ट टाइम स्कैन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से यह स्कैन होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं इसको भी स्कैन करना शुरू कर देगा। इसके बाद एडवांस मोड आ जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से आपके केस में जो भी इशू होगा यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यदि रिजॉल्व करना चाहते हैं तो यहाँ से आप रिजॉल्व कर सकते हैं, या नहीं तो आपको लगता है कि इसको रिजॉल्व नहीं करना है तो स्किप नाउ पे आप क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे स्किप के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे डन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इग्नोर के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से यहाँ पे कंप्लीटेड लिखा हुआ आ जाएगा। अब आप इसको यूज कर सकते हैं, लेकिन एक बार आप कोशिश कीजिएगा इसको यहाँ से आपको क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यदि आप इस ई को कहीं और सेव करके रखना चाहते हो तो आप रख सकते हैं, या नहीं तो इसको डिलीट करना है तो यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, एक बार सिस्टम को जरूर रीस्टार्ट कर देना है। यहाँ से आप जरूर सिस्टम को रीस्टार्ट कर दीजिएगा। अब आप इसको यूज कर सकते हैं। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.